भारत के अनेक राज्यों में लंपी नाम की बीमारी से पशुधन की क्षति हुई है।
देश भर में गाय समेत दूसरे पालतू जानवरों में लंपी संक्रमण तेजी से फैल रहा है।
तेजी से फैलते lumpy virus से दूध की भारी कमी होने की आशंका गहराने लगी है।
देश में इस समय लाखों गाय बीमार पड़ रही हैं और दसियों हजारों गाय मर भी चुकी हैं। ये प्रकोप है lumpy skin disease का, जिसे आप गाय का कोरोना भी कह सकते हैं।
lumpy virus India में काफ़ी तेज़ी से स्प्रेड हो रहा है एंड अभी तक कई लाखों कैटल्स इस वायरस की चपेट में आ चुके हैं और कई हज़ारों कैटल्स की जान ये वायरस अभी तक ले चुका है। जिस तरह से कोरोना वायरस हम ह्यूमंस में स्प्रेड हो रहा था, उसी तरह से lumpy virus भी कैटल्स में स्प्रेड हो रहा है। lumpy virus का सबसे ज़्यादा negative impact Rajasthan, Gujarat and Uttar Pradesh को हुआ है। तो आखिर ये lumpy virus क्या है, कैसे इंडिया में ये वायरस आया, क्या इसकी कोई वैक्सीन है, आइए इन सब चीज़ों के बारे में बात करते हैं एंड गवर्नमेंट इस वायरस से लड़ने के लिए क्या मेजर्स ले रही है उसको जानते हैं। lumpy skin disease, जिसको शॉर्ट में LSD भी कहा जाता है, एक वायरस के कारण होता है जिसे कैप्रीपॉक्स वायरस के नाम से जाना जाता है। जिस तरह से कोरोना वायरस ने हम इंसानों की लाइफ को बुरी तरह से इम्पैक्ट किया था, उसी तरह से कैप्रीपॉक्स वायरस एनिमल खासकर कैटल्स को बुरी तरह से अफेक्ट कर रहा है। ये virus goat pox and sheep pox की फैमिली से बिलोंग करता है और ये कॉन्टेजियस वायरल डिजीज की कैटेगरी में आता है। It means ये एक एनिमल से दूसरे एनिमल में बड़े ही आसानी से स्प्रेड हो सकता है। इसके अलावा ये वेक्टर बॉर्न है, यानी ये मच्छर, मक्खी या किसी कीड़े के काटने से फैल सकता है। फॉर सपोज अगर कोई मच्छर एक LSD से इन्फेक्टेड गाय के खून को चूसता है एंड then उसके बाद वो किसी दूसरी हेल्थी गाय को जाकर काटता है, तो वो गाय भी LSD से इन्फेक्टेड हो जाएगी। अगर LSD के सिम्टम्स की बात करें तो जो कैटल LSD से इन्फेक्टेड होता है उसको काफ़ी तेज फीवर होने लगता है, उसकी बॉडी पर गांठें बनने लगती है जिन्हें हम लम्प्स भी कहते हैं। साथ ही साथ कैटल वेट लॉस करने लगता है, उनके मुंह में छाले हो जाते हैं एंड उनकी आंखों और नाक से डिस्चार्ज निकलने लगता है। इन सब के कारण वो दूध देना बहुत ही कम कर देती है और सीवियर केस में तो एनिमल की डेथ तक हो जाती है। इस वायरस के तेजी से बढ़ने का कारण ये भी है कि ये मानसून के वक्त काफ़ी तेजी से स्प्रेड होने लगता है। That's why जून के बाद इसके केसेस काफ़ी तेजी से बढ़ने लगे, क्योंकि उस वक्त हमारे इंडिया में मानसून का सीजन होता है। इसके मोर्टेलिटी रेट की बात करें तो वो फाइव परसेंट के आसपास है। It means सौ में से फाइव परसेंट चांस है कि कैटल की डेथ हो सकती है, वरना अगर उसको सही टाइम पर ट्रीटमेंट मिल जाता है तो वो उससे रिकवर कर लेगा। अब LSD की एक खास बात यह है कि ये जूनोटिक नहीं है। It means ये जानवरों से इंसानों में नहीं फैलता, फिर चाहे वो इन्फेक्टेड एनिमल के कांटेक्ट में भी आ जाए तब भी उसको इस वायरस से कोई इफेक्ट नहीं होगा।
Union animal husbandry minister Sanjeev Balyan ने बताया कि अभी तक अठारह पॉइंट पाँच लाख कैटल्स को ये वायरस इफेक्ट कर चुका है एंड अराउंड अस्सी हज़ार से भी ज़्यादा कैटल की इस वायरस के कारण डेथ हो चुकी है। और ये तो वो नंबर है जो रिकॉर्डेड है, काफ़ी ऐसे भी कैटल्स हैं जिनकी डेथ को रिपोर्ट नहीं किया गया। इस वायरस से सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट राजस्थान को पड़ा है। अकेले राजस्थान में बारह पॉइंट पाँच लाख से ज़्यादा LSD के केस पाए गए हैं एंड पचास हज़ार से भी ज़्यादा कैटल की डेथ को रिपोर्ट किया गया है। अब जो lumpy virus है दो हज़ार उन्नीस से इंडिया में फैलना स्टार्ट हुआ था, बट उसके बाद कोरोना वायरस भी काफ़ी तेज़ी से फैल रहा था, तो फिर lumpy virus पर किसी ने ज़्यादा फोकस नहीं किया। बट इस वायरस का ओरिजिन अफ्रीका के जाम्बिया से निकल कर आता है। ये वायरस नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में सबसे पहले अफ्रीका में पाया गया था और उसके बाद ये स्लोली स्लोली बाकी अदर रीजन में भी फैलने लगा और ऐसा करते करते ये West Asia, South Asia, Europe and Central Asia तक फैलने लगा। दो हज़ार उन्नीस में ये वायरस इंडिया में बांग्लादेश के थ्रू आया और इसके initial cases Orissa and West Bengal में पाए गए थे और फिर देखते ही देखते तेजी से ये lumpy skin disease पूरे इंडिया में फैलने लग गया। यहाँ तक कि अंडमान एंड निकोबार आइलैंड भी इसकी चपेट में आ चुके हैं। अगर इस वायरस के इकोनॉमिक इम्पैक्ट की बात करें तो ये हमारी डेयरी इंडस्ट्री को काफ़ी इम्पैक्ट करेगा। जब कोई गाय LSD की चपेट में आ जाती है तो वो मिल्क प्रोड्यूस करना बंद कर देती है या फिर बहुत ही ज़्यादा कम कर देती है। Gujarat cooperative milk marketing federation ने बताया कि इस साल काउ मिल्क की कलेक्शन काफ़ी ज़्यादा कम हुई है। अगस्त महीने की ही बात करें तो उसमें मिल्क कलेक्शन में फाइव परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। राजस्थान में तो सिचुएशन इससे भी ज़्यादा ख़राब है क्योंकि LSD virus का सबसे ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट राजस्थान पर ही पड़ा है। अगस्त महीने में स्टेट के मिल्क कलेक्शन में इक्कीस परसेंट डिक्लाइन देखने को मिला। राजस्थान कोऑपरेटिव डेयरी फेडरेशन ने बताया कि LSD के कारण मिल्क की collection five to six lakh litre per day से कम हुई है। अब मोस्टली हम सब इंडियंस की सुबह चाय से होती है, पर इस वायरस के कारण जो मिल्क की प्रोडक्शन में कमी हो रही है उससे चाय पीना थोड़ा महंगा हो सकता है। इवन मिल्क के जो बाय प्रोडक्ट्स हैं जैसे पनीर, चीज़, घी, योगर्ट एटसेट्रा, इनके प्राइसेस भी बढ़ सकते हैं। इसके अलावा एक गाय या भैंस जो अच्छा खासा दूध देती है वो एक फार्मर को फिफ्टी थाउजेंड से सिक्सटी थाउजेंड तक पड़ जाती है और उन फार्मर्स की इनकम भी इन्हीं के ऊपर डिपेंड करती है। तो अगर कोई गाय या भैंस lumpy skin disease से इन्फेक्ट होती है तो उससे इन फार्मर्स पर काफ़ी नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। स्टेट गवर्नमेंट इस वायरस की स्प्रेड को रोकने के लिए रिंग वैक्सीनेटिंग का इस्तेमाल कर रही है। इसमें अगर किसी कैटल में LSD का इन्फेक्शन पाया जाता है तो उस इन्फेक्शन के फाइव किलोमीटर के रेडियस में सभी कैटल्स को वैक्सीनेट किया जाता है ताकि इसके स्प्रेड को रोका जा सके। इसके अलावा अफेक्टेड स्टेट्स में cattles like cow and buffaloes की मूवमेंट पर बैन लगाया जा रहा है ताकि ये वायरस एक कैटल से दूसरे कैटल में स्प्रेड ना हो सके।
और जिस एरिया में lumpy virus का केस पाया जाता है वहाँ इंसेक्टिसाइड्स को स्प्रे किया जाता है ताकि ये मच्छर, मक्खी या किसी कीड़े के काटने से ना फैल सके, क्योंकि जैसा मैंने अभी आपको बताया LSD एक वेक्टर बॉर्न है, तो ये ईजिली मच्छर या मक्खी के काटने से दूसरी कैटल्स में फैल सकता है। अभी LSD की कोई पर्टिकुलर वैक्सीन तो नहीं है, बट गोट पॉक्स वैक्सीन इसके अगेंस्ट काफ़ी इफेक्टिव साबित हो रही है, क्योंकि LSD भी goat pox and sheep pox की फैमिली का ही वायरस है, तो ये LSD के अगेंस्ट काफ़ी अच्छा काम कर रही है। अभी तक कंट्री में अराउंड डेढ़ करोड़ से भी ज़्यादा कैटल्स को ये वैक्सीन लगाई जा चुकी है। अब काफ़ी लोगों के मन में एक सवाल ज़रूर आ रहा होगा कि is it safe to consume the milk of affected cattle? Mister D N Mohanty, जो कि जॉइंट डायरेक्टर हैं इंडियन वेटरनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट में, उनका कहना है कि जो गाय LSD से इन्फेक्टेड है उसका मिल्क कंज्यूम करना सेफ है, क्योंकि LSD एक जूनोटिक डिजीज नहीं है, तो इसका हम इंसानों पर कोई असर नहीं पड़ेगा। वहीं United Nations Food and Agriculture Organisation का इस पर कहना है कि एशिया में लार्ज पोर्शन ऑफ मिल्क को कलेक्शन करने के बाद प्रोसेस्ड किया जाता है, या फिर तो बॉईल कर कर या तो पाउडर के फॉर्म में कन्वर्ट करके, जिसके कारण जो वायरस होता है वो इनएक्टिव या फिर डेड हो जाता है। बट अभी भी इसको लेकर कोई क्लियर रिपोर्ट नहीं है, तो मैं आपको यही कहूँगा कि प्रिकॉशंस लेकर चलें। जब हम इंसानों पर आन पड़ती है तो उसको हम हर जगह शेयर करते हैं, न्यूज़, आर्टिकल, सोशल मीडिया पर हर कोई उसके बारे में बात करता है। बट इन मासूम जानवरों का क्या जो किसी को अपना दुख नहीं बता सकते। कई सारे लोगों को तो अभी भी इस lumpy virus के बारे में नहीं पता, खासकर मेट्रो सिटी में रहने वाले लोगों को। तो जितना हो सके इस वीडियो को अपनी फैमिली एंड फ्रेंड के साथ शेयर करना, ताकि वो भी इस बीमारी से अवेयर हो सकें। मिलता हूं मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.